अक्सर त्योहारों में पूड़ी सब्जी पराठे खा के बहुत थक जाते हैं। ऐसे में याद आता है कि दाल बनाई जाए, दाल त्योहारों में खाई नहीं जाती, तो फिर बनाते हैं कढ़ी चावल। आज कढ़ी बिना पकौड़े की बनाऊंगी, लेकिन कुछ खास मसालों के साथ बनाऊंगी, कुछ खास तरीके के साथ। तो आप इसे इसी तरीके से ज़रूर बनाएं और कैसी लगी मुझे ये ज़रूर बताएं। तो आज इस कढ़ी बनाने के लिए हम लेंगे डेढ़ कटोरी दही, करीब ग्राम्स में देखेंगे तो तीन सौ ग्राम है। छः चम्मच बेसन है, मैंने बेसन टेबल स्पून से भी ले सकते हो, नॉर्मल चम्मच से भी ले सकते हो। और इसमें मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। अब हमें क्या करना होगा, डेढ़ टीस्पून डालेंगे इसमें नमक। अब आप यही सोचेंगे कि नमक डालेंगे तो ये कढ़ी फटेगी तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं फटेगी। एक बार मुझ पर ट्रस्ट करके इस तरीके से कढ़ी जरूर बनाइए। आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्चें, यहाँ याद रखिए कश्मीरी नहीं डालनी है, कुटी हुई लाल मिर्चें जो घर में होती हैं। वन फोर्थ टीस्पून डाल दीजिए हल्दी पाउडर और करीब करीब एक लीटर पानी के साथ इसे धीरे धीरे घोल लीजिए। अब इस घोल को हम रखते हैं एक तरफ, चलते हैं इसके लिए स्पेशल तड़का बनाने के लिए। तो पहले हम कढ़ी डायरेक्ट फ्लेम पे नहीं रखेंगे, इसको तड़के के बाद रखेंगे। यहाँ मैंने एक हांडी रख ली है बड़ी सी, जिसमें मैंने एक सर्विंग स्पून ऑयल डाल दिया है। इसमें आधा चम्मच डाल रही हूँ जीरा, आधा चम्मच राई, वन फोर्थ टी स्पून मेथी के दाने, पांच लौंग डाल रही हूँ और आधा चम्मच जो सबसे ज़्यादा स्पेशल टेस्ट देगा वो है सौंफ। अब इसमें डाल दीजिए हींग, वन फोर्थ टी स्पून हींग डालने के बाद कड़ी पत्ते डाल दीजिए। उसके बाद आप इसे थोड़ा सा भून लीजिए। अब हर एक मसाला आपको ना बहुत ज़्यादा टेस्ट देगा, इसमें पकौड़े की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। दो से तीन हरी मिर्चों को जितना आप तीखा पसंद करते हैं उसे बारीक कट कर लीजिए और एक इंच के टुकड़े अदरक को ग्रेट कर लीजिए, इसे भी पका लीजिए। अब आप ये मिश्रण लीजिए और छन्नी से छानते हुए इसमें डालिए। छानिए जरूर, ये गलती बिल्कुल ना करें, जिससे क्या है आपकी कढ़ी बहुत ही बढ़िया बने। और एक हाथ से आप डालते जाएंगे, दूसरे हाथ से इसे चलाते जाएं। इसे आप तब तक फुल गैस पर चलाएंगे जब तक कि इसमें उबाला ना आना शुरू हो जाए। यहाँ आपकी नमक डली भी कढ़ी कभी नहीं फटेगी और इसमें स्वाद बहुत ही अमेजिंग आएगा। अक्सर हमारे यहाँ त्योहार के बाद annkutt की भाजी जो बनती है, भगवान जी को भोग लगती है, उसके साथ इस कढ़ी को बनाते हैं। आपके यहाँ भी ऐसा ही होता है? मुझे ज़रूर बताइए। आपने कभी annkutt की सब्जी खाई है? अगर नहीं और बनाना चाहते हैं तो उसकी रेसिपी की लिंक मैं यहाँ डाल दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ज़रूर देखें। जब कढ़ी में थोड़ा सा उबाला आ गया तब मैंने आधा लीटर पानी और डाल दिया है। अब इसे आधा ढककर मैं आधे घंटे तक स्लो गैस पर इसे पकाऊंगी। जैसे जैसे ये पकेगी उसका स्वाद बहुत ही अमेजिंग होता चला जाएगा, हर मसाले का उसके अंदर स्वाद आएगा। बीच बीच में एक आध बार चला सकते हैं, वरना अपने दूसरे कामों में लग जाइए, ये कढ़ी तो धीरे धीरे बनेगी।
जब आपको लगे कि कढ़ी की कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल परफेक्ट है, करीब करीब पच्चीस तीस मिनट टोटल कढ़ी को पके हुए हो गया है, तब आप यहाँ पर क्या करें, यहाँ पर एक और मसाला डालें जिससे इस कढ़ी का स्वाद नेक्स्ट लेवल पे पहुंचे। तो वो है कसूरी मेथी, जिसे तवे पर मैंने सेक लिया है और हाथों से क्रश करके इसके अंदर डाल रही हूँ। अब यूं तो कढ़ी तैयार है, बस हरे धनिए की गार्निश कर लीजिए, लेकिन हमें कुछ स्पेशल करना है, इसमें एक और तड़का दीजिए। यहाँ मैंने एक छोटा सा पैन ले लिया है जिसमें दो चम्मच डाल दिया घी। यहाँ पर घी डालें तो घी डालने के बाद इसमें आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा डाल दीजिए, दो खड़ी लाल मिर्च डाल दीजिए या गोला मिर्च जो भी आपके यहाँ आती हैं। अगर ये ना हो तो हरी मिर्च को लंबाई में कट करके डाल दें। बस इसे पका लें और लास्ट में बिल्कुल कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर इस तड़के को कढ़ी के अंदर डाल दें। अब लास्ट में गार्निश कर दें हरे धनिए की। लीजिए, गर्मा गर्म कढ़ी तैयार है। इसमें पकोड़े नहीं भी डालेंगे तब भी बहुत टेस्टी लगेगी। चावल के साथ खाएं या पराठे के साथ, बहुत ही अच्छे से एंजॉय करेंगे। आप इसे बाटी के साथ बना सकते हैं, आप इसे annkutt की भाजी के साथ बना सकते हैं। इसे बनाइए और एंजॉय कीजिए।